केला बेचने वाली चुड़ायल एक बार की बात है जादूपुर नाम के गाउ में कर्तब दिखाती एक औरत एक रेड़ी के लिए गाउ में आती है आईए आईए महरवान कदरदान खाये रोणा के ताजे ताजे केले कभी खाये नहीं होंगे ऐसे केले पिले पिले केले खाये ये कहकर रोणा हाथों में चार केले लिए उन्हें सर्कल में जूर जूर से हवा में उच्छालती हुई कर्तब दिखाती है जिसे देखकर आसपास के सारे बच्चे अपने अपने ममी पापा से उस औरत की पास जाने के जिप करने लग जाते हैं पापा ऐसा तो सरक्स में बॉल से होता है ना ये अंटी तो केले से कर रही है चलिए ना बाबा देखते हैं रोहना एक पतली सितार पर चलती हुई केलों से कर्तब दिखाती है आते जाते सभी लोग बहार रुख कर उसके कर्तब देखते हैं और वावाही करते नहीं ठकते जैसे ही एक आग्मी पास आकर उसे पैसे देने लग जाता है तब वो कहती है अरे नहीं नहीं साहाब मैं कर्तब तो बच्चों के मन को बहलाने के लिए करती हूँ धन्दा तो मेरा केले का है पीछे देखो मेरे रिडडी जो भी मेरे केले खाएगा मेरी तरह चुस्त दुरस्त और तंदुरस्त हो जाएगा पता चलता है क्या कि मेरी उम्रे 5 पन की है अरे पर ऐसे ठंड के मौसम में कोई केला क्यों खाएगा यह ऐसे वैसे केले नहीं है साप यह शरेर में गरमी देते हैं ठंड को दूर बगाए जो भी रोहेणा के केले खाए पापा अगर मुझे केले नहीं मिले तो मैं घर नहीं जाऊंगी तब ही उसके पापा कहते हैं बेटा केले ठंड में कभी गर्मी नहीं देते, ये सब कहने की बाते हैं, सामान बेशने का तरीका है इनका, पर पिंकी नहीं मानती, पिंकी की जित के आगे नत्थु हार जाता है, और उसे केले खरिद कर दे देता है, पिंकी खुश होकर केले घर ले आकर खाती है, अब मैं ब बनकर बहा निकलाती है, मेरे भूत्या केले बच्चे नखा है, ऐसा हो ही नहीं सकता, जाद उपर वालो, कब तक बच्चोगे, आ गई हूं मैं रोणा, जिसका कोई नहीं कर सकता सामना, रोणा पिंकी को गोध में उठा कर, काले धुए में कहीं गायब हो जाती है, शाम के वक्त नत्थु घर लोटता है, और पिंकी को घर में ना पाकर उसकी मा से कहता है, मा, मा पिंकी कहां है, अरे बेटा, उसे तो तू सुबह कर्तब दिखाने ले गया था ना, फिर कहां बापस आये तुम दोनों, मुझे लगा तू उसे अपने साथ मंडी ले गया होगा, ए इस बार पिंकी की तरह रोनी केले खरीद लेता है, यही सोचते हुए रोनी केले खाता है, और पहला अकेला केला आधा खत्म दे नहीं करता कि चुड़ाल उसके सामने आ जाती है, मेरे साथ चलने का समय आ गया है रोनी, यह तो बस शिरुवात है, अब इस गाउं के सारे बच्चे धीरे धीरे मेरे कबजे में होगे, एक बच्चा भी नहीं बच्चेगा, यह कहकर रोना, रोनी को गोद में लेकर काले धुए में अद्रशी हो जाती है, इसके बाद हर रोज गाउं में से कोई ना कोई बच्चा गायब होता, पर ऐसा क्यूं हो रहा है, किसी को भी समझ में नहीं आ पा रहा था, रोज की तरह अपनी बेटी पिंकी की तलाश में, नत्थु गाउं के एक तलाब के पास बैठा रो रहा था, नत्थु ये कहता हुआ रोही रहा था, कि तभी तालाब में से, उसे शकुंतला की आवाज सुनाई देती है, और वो उन्हें ले जाकर काली दुनिया में ले जाती है, पर वो ऐसा क्यों कर रही है? ये मैं नहीं जानती, पर उस दुनिया का रास्ता मैं आपको बता सकती हूँ, जहां ये नदी खत्म होती है, वहाँ एक केले का पेड़ है, उसके नीचे एक दर्वाजा है, वहीं से रास्ता आजाता है उस दुनिया का, ये कहकर शकुंदला की आत्मा गायब हो जाती है, गाउं के सभी लोग जुन्ड बनाकर उसी रास्ते से काली दुनिया में चले जाते हैं, और वहाँ देखते हैं कि सारे बच्चे वहाँ काम कर रहे थे, सभी बच्चे अपने ममी पापा से लिपड़ जाते हैं, तो तुम लोग यहां तक आ गए? क्यूं हमारे बच्चों को पकड़ लिया तुने? तुझे शिकार ही बनाना है तो ले, हम सब आ गए हैं, हमें खा ले. क्या मतलब? हमें माफ कर दो रोणा, पता नहीं है किसकी गलती थी, पर हम सभी माफी मांगते हैं, हमारी खुशिया लोटा दो, तुम भी तो एक माँ हो. गाम वालों की बाद सुनकर रोणा का मन पिगल जाता है, और वो बच्चों को छोड़ देती है, उसके बाद काली दुनिया बच्चों के लिए जादुई दुनिया बन जाती है, अब कोई भी कभी भी वहाँ आ जा सकता था.